हेलो दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आप सबका स्वागत है Mahendra Deoria Branch के यूट्यूब चैनल में। और आज हम लोग हाजिर हैं आपको इंडियन पॉलिटी के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक फंडामेंटल ड्यूटी को पढ़ाने के लिए। फंडामेंटल ड्यूटी से क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते हैं, चाहे वो एसएससी का हो, चाहे यूपी पुलिस का हो, चाहे वो यूपी पीसीएस हो, चाहे वो कोई और भी एग्जाम हो, ठीक है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज का जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और ध्यान दीजिएगा कि जो ये वीडियो देख रहे हैं आपको पहली बार तो पूरी देखनी होगी, तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि आधा अधूरा काम कभी नहीं करना चाहिए, ठीक है। आधा अधूरा काम करेंगे आपके लिए घातक हो सकती है। तो पूरा वीडियो देखिएगा और पूरा वीडियो देखने के बाद से, क्योंकि ये टॉपिक पढ़ाने के बाद से मैं क्या करूंगा, इसमें क्वेश्चन आंसर भी करा रहा हूं इसी से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, टॉपिक है फंडामेंटल ड्यूटी। फंडामेंटल ड्यूटी क्या होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं मूल कर्तव्य को, पहली बात तो मूल कर्तव्य जो था ना, भारतीय संविधान में नहीं था, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य नहीं था, तो इसको जो है सोवियत संघ से लिया गया, जिसे वर्तमान में रूस कहा जाता है। सोवियत संघ को इंग्लिश में यूएसएसआर कहा जाता है, United Soviet Socialist Republic, Soviet संघ, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में बंद हो गया, खत्म हो गया। तो सोवियत संघ जिसे वर्तमान में रूस कहा जाता है, के संविधान से लिया गया था। संविधान के पार्ट चार ए और भाग, मतलब पार्ट जो है चार ए और आर्टिकल इक्यावन ए में जो है कि इक्यावन ए में जो है कि मूल कर्तव्यों का जिक्र मिलता है। जैसे कि दोस्तों मूल कर्तव्य है क्या, तो ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे कि फंडामेंटल राइट आपको दिया गया संविधान में आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक, ठीक है, ठीक वैसे ही आपको अधिकार तो दिए, जैसे आपको ही पता है कि आपके घर में आपको पापा बहुत सारे अधिकार अधिकार दिए हैं, पर क्या आपके पापा आपसे चाहते नहीं है कि आपका कुछ घर के प्रति कर्तव्य भी हो? ठीक वैसे ही जैसे हमारे संविधान हम सबको मूल अधिकार दिया है, वैसे कुछ कर्तव्य दिया है जो हमें कुछ कर्तव्यों को पालन कर कर अपने देश को और अच्छा बनाना है, ठीक है, अपने देश को और अच्छा बनाना है। तो यहाँ पे और भी चीजें देख सकते हैं कि मूल कर्तव्य परिवर्तनीय नहीं है, अर्थात इसकी व्यवस्थाओं को लागू कराने के लिए कोर्ट का सहारा नहीं लिया जा सकता है। Fundamental duty is not enforceable, court can not be resort to the enforce the provision. इसका मतलब यह हुआ कि जो इसमें बोला गया है ना, उसको लागू नहीं किया जा सकता है, ठीक है, वह एक केवल निर्देश के रूप में काम करता है।
इसका क्या मतलब हुआ कि यह एक निर्देश, जैसे कि मान लीजिए आपसे हम बोलते हैं कि आपको डेली दो मॉक टेस्ट लगाना चाहिए, मैं निर्देश दे रहा हूं आप लोगों को ना, डायरेक्शन दे रहा हूं ना, अगर आप डेली दो मॉक टेस्ट नहीं लगाए तो मैं क्या कर लूंगा। हाँ, अगर डेली दो मॉक टेस्ट लगाएंगे तो आपका ये होगा कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आपको डेली पांच, पांच घंटे, पांच लीटर पानी पीना चाहिए, आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा, पर आप नहीं पीते हैं। तो ये एक निर्देश है, यह एक कोई ऑर्डर नहीं है, ये एक निर्देश है। तो इसलिए इसको लागू करवाने के लिए कोर्ट का सहारा नहीं लिया जा सकता है। बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं भारत के संविधान में आरंभ में नागरिकों के लिए मूल कर्तव्य का उल्लेख नहीं था। इसे स्वर्ण सिंह स्वर्ण सिंह समिति के संस्तुति के आधार पर बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया। हालांकि ध्यान दीजिएगा, समिति का विचार था कि जहां संविधान में नागरिकों के लिए मूल अधिकारों का प्रावधान है, वहीं उनके लिए मूल कर्तव्यों का भी उल्लेख होना चाहिए, क्योंकि अधिकार एवं कर्तव्य एक दूसरे के अन्योन्याश्रित होते हैं, एक दूसरे के पूरक होते हैं, ऐसा बोला जा रहा है। मतलब जब आपको अधिकार दिए गए हैं तो आपसे कुछ कर्तव्य तो लिया जाएगा ना, जैसे मैंने अभी आपको घर का एग्जाम्पल देकर बताया था। ठीक है, यहां देखेंगे नेक्स्ट, अति संविधान की में एक नया भाग चार ए अनु और अनुच्छेद इक्यावन ए को जोड़कर नागरिकों के लिए कुल दस मौलिक कर्तव्यों को समावेश किया गया था। तो 1976 में ना, 1976 में केवल 10 मूल कर्तव्य ही शामिल थे। दायित्व है कि वर्तमान में अनुच्छेद इक्यावन ए के, के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों की कुल संख्या ग्यारह है। ग्यारहवां मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन क के ट के तहत छियासीवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा जोड़ा गया। ठीक है, तो वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी हो गई है? ग्यारह हो गई है। ठीक है, कितनी हो गई है? ग्यारह हो गई है। तो अभी आपने क्या समझा कि मूल कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया। इस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी भारत की, और इसे बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में जोड़ा गया। तो कभी एग्जामिनर को क्वेश्चन पूछ ले कि क्या मूल कर्तव्य हमेशा से था, क्या मूल कर्तव्य मूल संविधान में था क्या, तो आप कहेंगे नहीं नहीं, मूल कर्तव्य मूल संविधान में नहीं था, इसे 1950 में नहीं जोड़ा गया था, इसे 1976 में जोड़ा गया था बयालीसवां संविधान संशोधन कर कर। वैसे भी दोस्तों याद रखिएगा, बयालीसवां संविधान संशोधन जो है ना, इसे बयालीसवां संविधान संशोधन को ध्यान दीजिएगा, इसे सूक्ष्म संविधान भी कहा जाता है, सूक्ष्म संविधान भी कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि इसमें इतनी बातें दी गई है ना, इसलिए इसको सूक्ष्म संविधान भी कहा जाता है। और वैसे इंदिरा गांधी ने इसमें बहुत कुछ अमेंडमेंट करवाया था। अरे इसी में तो विधानसभा और लोकसभा के कार्यकाल को पांच वर्ष के बदले छह वर्ष कर दिया गया। हालांकि उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में मोरारजी देसाई ने चौवालीसवां संविधान संशोधन कर कर इसे खत्म भी कर दिया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये बात। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग यहां देखें, अनुच्छेद इक्यावन के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिकों का कर्तव्य होगा कि वह, अब आपको यहाँ पे ग्यारह मूल कर्तव्यों के बारे में पढ़ना है, क्योंकि ग्यारह मूल कर्तव्यों से क्वेश्चन बहुत आए हुए हैं कि यह मूल कर्तव्य में क्या है, चाहे इसकी यह बातें कहाँ बोली गई है। अभी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे तो आपको समझ में आ ही जाएगा। तो देखिए पहला क्या बोला है, प्रत्येक नागरिकों का कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों को, आदर्श संस्थाओं और राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। तो हम सबको राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगान का आदर करना है, नेशनल एंथम का आदर करना है। ठीक, अच्छा देखिए ये एक निर्देश है, ये एक निर्देश है, आप करें या ना। अब जैसे ध्यान, ध्यान दीजिएगा, जब फिल्म चलती है थिएटर में तो उस समय जब नेशनल एंथम बजता है कुछ लोग खड़े नहीं होते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको जबरदस्ती खड़ा कराइए। ठीक है, ये उनके खुद का डिसीजन हो सकता है कि वो खड़ा ना हो, तो क्योंकि आपको पता है कि मूल कर्तव्य जो है ना एक निर्देश है, डायरेक्शन है, ये एक ऑर्डर तो है नहीं। ठीक है, आगे देख सकते हैं दूसरा क्या है, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखे और उनका पालन करे। मतलब कि जो भी हमारे देश की आजादी के लिए स्वतंत्र राष्ट्रीय आंदोलन के लोग जो भी थे, जो भी नेता थे या जो भी वो बातें थी, उन सबको हम लोग को हृदय में संजोए रखना होगा और उन्हें जो है आदर सम्मान करना होगा। तीसरा क्या है, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे, उसे अक्षुण्ण रखे। अक्षुण्ण का मतलब ये होता है कि वो कभी खत्म ना हो। मतलब हम सबको क्या करना होगा, संप्रभुता का मतलब होता है भारत की शक्ति को बढ़ावा देना, एकता और अखंडता, एकता को बढ़ावा देना और अखंडता का मतलब कभी खंडित नहीं होना। मतलब हमारे देश में ऐसी व्यवस्था चले कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ये सभी लोग अलग ना हो, एक साथ रहें। ठीक है, चौथा क्या कहता है, देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे। देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे। ठीक है, <clears throat> अभी ध्यान दीजिएगा, ये सब याद रखिए आप लोग, अभी इससे क्वेश्चन भी आएगा। ठीक है, पांचवा क्या है, भारत के सभी लोगों में समरसता और समरसता का मतलब होता है हार्मोनी, समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे, जो धर्म, धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान का विरोध करे। जैसे कि आपको याद होगा सती प्रथा, ये एक ऐसी प्रथा है ना जो महिलाओं के सम्मान का विरोध करता है, तो ऐसी प्रथाओं को त्याग करना चाहिए। अच्छा बताइए ना, सती प्रथा कब खत्म हुआ था, किसने खत्म किया था, किस गवर्नर जनरल ने खत्म किया था? कमेंट कीजिएगा, थोड़ा देखिए कितना आप लोग जानते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। छह नंबर, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपराओं का महत्व समझे और उसका परीक्षण करे। मतलब हमारे देश का जो कल्चर है इसे हमें सबको क्या करना होगा, जानना होगा और उसको रक्षा करने का काम करना होगा।
सातवां क्या है? सातवां सबसे इंपॉर्टेंट है और सातवां मेरे दिल के बहुत करीब है और आप सबके भी दिल के बहुत करीब होगा। प्राकृतिक प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव है, रक्षा करें और उसके संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। मतलब कि सातवां जो है ना, नेचर को बचाने की बात करता है, वन्य झील की बात बता, वन झील, नदी और वन्य जीव को बचाने की बात करता है और हम सबको प्राणियों के प्रति दया भाव रखने की बात करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे अठारह नंबर, सॉरी आठ नंबर, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे। देखिए कितनी बात अच्छी बोली है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा दे, मानववाद को बढ़ावा दे, ज्ञान अर्जन की भाव हमेशा रखे, हमेशा सीखने की भाव रखे और तथा सुधार की भावना का विकास करे। ठीक है, नौ दे रहा है, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रखे। अब कहने का मतलब ये है कि रेलवे जो है कि सार्वजनिक संपत्ति, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका पंखा लेकर चले जाइए। ठीक है, पहले लोग क्या करते थे, पंखा लेकर चले जाते थे, तो ऐसा नहीं करना है, उसकी रक्षा करना है। अब यहाँ पे सार्वजनिक संपत्ति का मतलब ये हुआ जो भी चीज पब्लिक में है उसकी रक्षा करें, ऐसा नहीं है कि आप उसको तोड़ दें या कुछ भी कर दें। ठीक है, क्योंकि वो पब्लिक के पैसा से बना है ना, टैक्स आपके दिए हुए टैक्स के पैसा से बना हुआ है। दसवां कह रहा है व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धियों की नई ऊंचाई को छू ले। कितनी अच्छी बात बोली गई है, व्यक्तिगत और सामूहिक, मतलब आप खुद से मेहनत करें और ग्रुप में भी मेहनत करें और सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें और जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धियों की नई ऊंचाई को छू ले। ग्यारह नंबर क्या बोला है, जो कि आपको पता है छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में जोड़ा गया, जैसे यहाँ लिख भी दिया गया है, छह से चौदह वर्ष के तक के उम्र के बच्चे बीच अपने बच्चों को शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराने या यह कर्तव्य है। मतलब कि माता पिता और अभिभावक का कर्तव्य होगा कि वो अपने बच्चों को जिनकी एज छह से चौदह वर्ष है उनको शिक्षा देने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो यह जो है कि यह आपको ही पता है कि यह पहले नहीं था, पहले दस ही तक था, पर अभी जो है कि 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन के माध्यम से इसे जोड़ा गया। अच्छा, आप मुझे कमेंट कीजिएगा, right to education act Bharat में कब लागू हुआ? राइट टू शिक्षा का अधिकार अधिनियम भारत में कब लागू हुआ, कमेंट कीजिएगा। चलिए अब क्या करते हैं, थोड़ा क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में किस अनुच्छेद के तहत मूल कर्तव्य को जोड़ा गया? क्या बात है, अभी हमने इसको पढ़ाया है, आर्टिकल इक्यावन ए होगा। ठीक है, आर्टिकल इक्यावन ए होगा, आपको पता ही चल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, भारत के प्रत्येक नागरिक के कर्तव्य के अंतर्गत प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण सुधार शामिल है। देखिए यहाँ पे ये यूपी पीसीएस में क्वेश्चन आया हुआ है उन्नीस सौ अंठानवे में। तो भारत के प्रत्येक नागरिकों के कर्तव्यों के अंतर्गत प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार किसमें है? तो आपको याद होगा कि अभी मैंने इस पे बताया है सात नंबर का जो है कि सात नंबर का नंबर का फंडामेंटल ड्यूटी था यह, ठीक है। तो आर्टिकल इक्यावन ए में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन को। अच्छा ये देखिए क्वेश्चन कहाँ आया हुआ है, सोच सकते हैं आप लोग, आईएएस 2011 में क्वेश्चन आया हुआ है। आईएएस 2011 में हमको लगता है आईएएस 2015 में क्वेश्चन आया हुआ है, ग्यारह में आया है, ठीक है। देखेंगे भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है। देखिए आईएएस ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है, देखेंगे कितना अच्छा क्वेश्चन है यह। कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? अगर वो आप ग्यारह मूल कर्तव्य याद किए तो बताइए कौन होगा। लोक चुनाव में मतदान करना, वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना या संविधान के प्रति निष्ठावान रहना और उसके आदर्शों का सम्मान करना। तो याद तो होगा कि यह भी था, यह भी था, यह भी था। क्या लोग वोट देने की बात कही थी? नहीं ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यही होगा, क्योंकि यह जो है कि हमारे मूल मूल कर्तव्य में नहीं है, ठीक है। तो लोक चुनाव में मतदान करने की व्यवस्था नहीं है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, यह उपलब्ध उपबंध किसमें किया गया है? तो अगेन आपको पता है मूल कर्तव्यों में किया गया है, अभी हमने उसको देखे भी हैं, जो तीन नंबर के पॉइंट थी वो यही था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? तो भारत के संविधान का पालन करना और उसे राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना, ये तो है ना, ये तो है। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना, ये भी है। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना, ये भी है। अनिवार्य सैन्य सेवा प्रदान करना, मतलब हम सबको क्या आर्मी में जॉब करना कंपलसरी है? नहीं ना। तो इसका मतलब होगा डी। यह एनडीए और यूपी पुलिस के एग्जाम में आया था एक बार, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर डी होगा, क्योंकि क्या पूछ रहा है कौन नहीं है, बाकी ये तीनों है पर चौथा नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया, आप लोग कितना अच्छा कर रहे हैं। नेक्स्ट है, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा जाता है? चौथा, पहला, तीसरा, दूसरा। अरे जो अभी आपने एक से लेकर ग्यारह तक पढ़ा था उसमें चौथे पे आता है, बताना है आप लोगों को, तो याद करेंगे तो आ जाएगा, ये तीसरे पे आता है, तीसरे पे आता है, ठीक है, ये तीसरे पे आता है। कहिए तो मैं एक बार और दिखा दूं, लीजिए देख लीजिए आप लोग, लीजिए देख लीजिए पूरा। वैसे तो हमको लगता है याद कर ही लिए होंगे आप लोग, पर अगर याद नहीं किए होंगे तो देखिए ये क्या था, ये तीसरे पे है, ठीक है, तीसरे नंबर पे है, ठीक है। तो इसका क्रम भी याद होना चाहिए।
वैसे आपको याद होगा जब आप लोग एनसीईआरटी का बुक पढ़ रहे होंगे ना, तो उस बुक के पीछे भी ये दिया होगा। यहां तक कि अगर आप टिकट बुक करते हैं ना, टिकट के पीछे भी लिखा रहता है, जो कंप्यूटराइज टिकट निकलता है, ठीक है, उस पर भी रहता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक अपना ध्यान रखें और पढ़ाई करते रहें, और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, ठीक है। फिर भी कोई अगर डाउट रह जाता है तो कमेंट जरूर करें, ठीक है। Okay, bye bye.